Welcome to all of you my channel exam educator. तो लगातार हमारी current affairs की क्लास चलती है जिसमें पाँच मिनट की या दस मिनट तक मैक्सिमम क्लास होती है और इस क्लास को बनाने का उद्देश्य है आप तक current affairs की सही जानकारी पहुंचाना कि economics में क्या पढ़ें क्या छोड़ें, ये एक समस्या है। तो इसी जानकारी को हम आप तक पाँच मिनट के इस वीडियो के माध्यम से पहुंचाते हैं। प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा दोनों के आधार पर ये क्लास चलती है। मुख्य परीक्षा के लिए हम प्रश्न भी देते हैं समय समय पर, प्रारंभिक परीक्षा के लिए भी हम लगातार, आपने देखा होगा कि प्रश्नों का थोड़ा सा एक प्रारूप भी प्रदान करते हैं। तो अपने सहयोगियों को जरूर बता दें कि पाँच मिनट का समय अगर आप दे सकते हैं तो जरूर देखें ये क्लास, क्योंकि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत महत्वपूर्ण खबर है। तो देखते हैं आज की खबर कौन सी है। तो आज की खबर है मुकेश अंबानी विश्व के नौवें सबसे अमीर व्यक्ति बन गए। ये खबर यहां पर दी गई। तो अब ऐसी कंडीशंस में ये खबर किसने दी, आपके दिमाग में ये चल रहा है। तो ये खबर दी है फोर्ब्स, अर्थात फोर्ब्स नामक जो दुनिया के अरबपति की सूची जारी करने वाली संस्था के रूप में जाना जाता है, उसने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की है जिसे फोर्ब्स के नाम से जानते हैं। तो उस फोर्ब्स रिपोर्ट में क्या लिखा हुआ है जिसके आधार बिंदु अर्थात संक्षिप्त बिंदु मैंने यहां पर लिख दिए हैं आप लोगों के बीच में। पहला है मुकेश अंबानी की नाइन्थ पोजीशन, अर्थात विश्व के अरबपतियों में दस स्थान तक बैठे हुए हैं मुकेश अंबानी। नौवां स्थान है मुकेश अंबानी का और संपत्ति है 116 अरब डॉलर की इनकी संपत्ति है। गौतम अडानी सत्रहवें स्थान पर है और पहले, दूसरे और तीसरे स्थान पर अगर हम देखें तो बर्नार्ड अर्नाल्ड फर्स्ट पोजीशन पर बैठे हैं, एलन मस्क सेकंड पोजीशन पर हैं और जेफ बेजोस थर्ड पोजीशन पर है। ये सूची का एक संक्षिप्त में मैंने यहां पर विवरण दे दिया है कि भाई ये लोग इसमें बैठे हुए हैं, ये लोग इसमें शामिल हैं।
शिव नडार 39 में स्थान पर है, इस सूची में लिखा हुआ है। अन्य भारतीयों में एचसीएल के सह संस्थापक शिव नडार अरबपतियों अरब डॉलर 36.9 अरब डॉलर के साथ उनतालीसवें स्थान पर, जिंदल समूह की सावित्री जिंदल एवं परिवार 33.5 अरब डॉलर की संपत्ति के साथ छियालीसवें स्थान पर है और सन फार्मा के दिलीप संघवी की डॉलर संपत्ति के साथ 69वें स्थान पर हैं, ये भी इस सूची में शामिल हैं। और सबसे बड़ी बात यहां पर एक और याद रखना है आपके कि भारत में अरबपतियों की संख्या पिछले साल से बढ़कर 31 से बढ़कर 200 हो गई है। मतलब 31 थे अरबपति, अब 200 हो गई है अरबपतियों की संख्या। तो अब आप इस पॉइंट को लिख सकते हैं इस रूप में, अगर मुख्य परीक्षा में आता है कि असमानता के संदर्भ में अगर देखा जाए तो भारत में अरबपतियों की जो आय है वो बड़ी तेजी से बढ़ी है और इनकी संख्या 31 से बढ़कर कितनी हो गई है, 200 हो गई। इस सूची में ये दिया गया। तो एक तो ये खबर आज बहुत महत्वपूर्ण है, मैंने यहां पर लिख दिया है कि फोर्ब्स की दुनिया के अरबपतियों की सूची में मुकेश अंबानी शीर्ष 10 में आ गए, वो दुनिया के 9 में सबसे अमीर व्यक्ति है। ठीक है, ये सूची में हमने आप लोगों को यहां पर बता दिया है कि 9वें स्थान पर बैठे हुए हैं कौन, मुकेश अंबानी। और फिर मैंने यहां पर यह भी बता दिया आपको कि पहले स्थान पर कौन है। ठीक है, सूची में शामिल दो तिहाई अमीरों की संपत्ति एक साल की तुलना में बढ़ी है। ठीक है, फैशन और सौंदर्य प्रसाधन क्षेत्र के जिंदल दिग्गज कंपनी एलवीएमएच के बर्नार्ड अर्नाल्ड 233 अरब डॉलर की संपत्ति के साथ सूची में शीर्ष पर है, याद रखना। ठीक है, इसके बाद एक सौ पंचानवे अरब डॉलर के साथ एलन मस्क और एक सौ चौरानवे अरब डॉलर के साथ अमेजन के जेफ बेजोस का स्थान आता है। तो पहला, दूसरा, तीसरा दिखाया गया है मैंने, और यहां पर मैंने अंबानी और गौतम अडानी की संपत्ति के बारे में बताते हुए इनका स्थान बता दिया है कि कौन सा स्थान है इनका। ठीक है, अब ये तो हो गई आपकी एक न्यूज। ये एक न्यूज और आई है जो पीटी के पॉइंट ऑफ व्यू से ही है, और वो न्यूज है विश्व बैंक का अनुमान कि भारतीय अर्थव्यवस्था 2024 में साढ़े सात प्रतिशत की दर से बढ़ेगी, ऐसा कहता है विश्व बैंक। ठीक है, ऐसा कह रहा है कौन? विश्व बैंक कह रहा है कि साढ़े सात फीसदी का अनुमान लगाया गया है और अपने पहले के अनुमान को एक दशमलव दो फीसदी से संशोधन किया है। उसने जो पहले अनुमान दिया था भारत के संदर्भ में, उसमें यहां पर संशोधन किया है। विश्व बैंक ने दक्षिण एशिया वृद्धि संबंधी मंगलवार को जारी अद्यतन जानकारी में कहा कि कुल मिलाकर 2024 में दक्षिण एशिया में वृद्धि दर छह फीसदी मजबूत होने की उम्मीद है। आईआर में इस पॉइंट को लिख सकते हो कि 2024 में दक्षिण एशिया में वृद्धि दर छह फीसदी मजबूत होने की उम्मीद है। यह मुख्य तौर पर भारत में मजबूत वृद्धि और पाकिस्तान और श्रीलंका के काफी हद तक पटरी पर लौटने की संभव संभव होगा। ठीक है, यह भी लिखा हुआ पाकिस्तान और श्रीलंका काफी हद तक पटरी पर लौटने की संभावना है। रपट के अनुसार दक्षिण एशिया के अगले दो वर्षों तक दुनिया में सबसे तेजी से बढ़ने वाले क्षेत्र बने रहने की उम्मीद है। 2025 में यह वृद्धि दर छह दशमलव एक फीसदी रहने का अनुमान लगाया गया है। ठीक है, तो भारत की अर्थव्यवस्था विश्व बैंक के अनुसार साढ़े सात प्रतिशत की जीडीपी ग्रोथ रहने का अनुमान लगाया गया है। तो ये भी एक खबर आपके पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ी सी महत्वपूर्ण है। तो फोर्ब्स की सूची के प्रश्न तो अक्सर बनते ही रहते हैं, विश्व बैंक की भी क्या ग्रोथ रेट चल रही है। इससे पहले मैंने आईएमएफ की ग्रोथ रेट के बारे में चर्चा की थी एक वीडियो में, आप देखिएगा उस वीडियो को भी। तो आज के लिए इतना ही। Thank you all of you.